गुड मॉर्निंग बच्चों, आज हम भारतीय समाज में नए विचार और समाज सुधारक के बारे में पढ़ेंगे। सबसे पहले राजा राम मोहन राय, स्वामी दयानंद सरस्वती, ईश्वर चंद्र विद्यासागर, भीमराव अंबेडकर के बारे में और एक अन्य भारतीय समाज में नए विचार के बारे में आगे जानकारी लेते हुए आगे बढ़ते हैं। जैसे कि प्राचीन समय से हमारे समाज में अनेक प्रकार की कुरीतियाँ, अंधविश्वास व्याप्त रहे हैं और इसको दूर करने के लिए भी अलग अलग काल कालखंडों समाज सुधारक हुए हैं, जिन्होंने समाज में फैले आडंबर, अंधविश्वास, रूढ़िवादिता, जाति प्रथा जैसे दोषों में सुधार की ज़रूरत समझी। इसीलिए सामाजिक सुधार के लिए साथ साथ धार्मिक सुधारों के लिए भी प्रयास होने लगे होने लगे। और आगे चलते हैं, इसके अंतर्गत नए प्रभावशाली विचारों का आगमन हुआ और समाज में नए व नवजागरण या भारतीय पुनर्जागरण इसे ही कहा गया। नए नए विचारों का आगमन हुआ, इसे क्या कहा जाता है? भारतीय पुनर्जागरण कहा जाता है, नवजागरण कहा जाता है। जैसे कि आगे बढ़ते हैं, भारत में उन्नीसवीं सदी में विभिन्न समाज के सुधार के कार्यों की शुरुआत हो गई तथा इसे समाज सुधारकों और उनके समाज सुधार के कार्यों के बारे में हम आ, आज क्रम से जानेंगे। सबसे पहले राजा राम मोहन राजा राम मोहन राय के बारे में क्या क्या कदम उठाए, इसके बारे में हम पहला कदम जानते हैं। जैसे कि राजा राम मोहन राय को पुनर्जागरण एवं अग्रदूत भी कहा जाता था। वे अंग्रेजों के प्रति शिक्षा के समर्थक थे। उन्होंने कलकत्ता में अंग्रेजी स्कूल और वेदांत कॉलेजों की स्थापना की। 1828 में ब्रह्म समाज की भी स्थापना की। मूर्ति पूजा और आडंबरों का विरोध किया। कौन किया? राजा राम मोहन राय ने। सती प्रथा को बंद करने के लिए प्रयास किया और अंत में उन अठारह सौ उनतीस ईस्वी में लॉर्ड विलियम बेंटिंक ने सती प्रथा को बंद करने के लिए कानून बनाया। कौन बनाया? लॉर्ड विलियम बेंटिंक ने अठारह सौ उनतीस में सती प्रथा को बंद करने के लिए कानून बनाया। अब है स्वामी दयानंद सरस्वती। आर्य समाज की स्थापना सन 1875 में हुई। उसमें मूर्ति पूजा, छुआछूत, धार्मिक अंधविश्वास और आडंबरों का भी विरोध किया गया। बाल विवाह, कन्यावध आदि कुप्रथाओं का विरोध किया। विधवा विवाह और नारी शिक्षा का भी समर्थन किया गया। कौन किया? स्वामी दयानंद सरस्वती ने। अब आगे देखते हैं ईश्वर चंद्र विद्यासागर। इनके प्रयासों से अठारह सौ उनचास में कोलकाता का बेथन स्कूल खुला। यह बालिकाओं का प्रथम स्कूल था जिसमें बालिकाएँ पढ़ाई करने गए और शिक्षा अर्जन किया। सामाजिक विरोध और उपेक्षाओं को सहकर भी लड़कियों को स्कूल में दाखिला दिलवाया। कौन दिलवाया? ईश्वर चंद्र विद्यासागर ने। अब आगे बढ़ते हैं, भीमराव अंबेडकर ने आगे आगे ये क्या किया? डॉक्टर भीमराव अंबेडकर ने कठिन परिश्रम से इंग्लैंड में एक कानून के उच्च शिक्षा प्राप्त की और भारत में लौटने पर स्वयं को निम्न जाति के उद्धार के लिए समर्पित कर दिया। अब उद्धार के लिए मतलब निम्न जाति को आगे बढ़ाने के लिए क्या किया? अपने आप को समर्पण कर दिया। वे मानते थे कि निम्न जातियों को अपने उद्धार के लिए आगे बढ़ने के लिए शिक्षित और संगठित होना पड़ेगा और भारत के संविधान निर्माण में भी इनका अहम योगदान रहा। यदि भीमराव अंबेडकर संविधान नहीं लिखते तो आज हमारा संविधान लागू नहीं होता। बहुत ही संविधान में भीमराव अंबेडकर का हाथ रहा और अहम भूमिका दिए। और अन्य समाज सुधार के कार्य में आज हम आगे बढ़ते हैं। इसके अलावा महाराष्ट्र में पंडित विष्णु शास्त्री ने स्वयं विधवा से विवाह कर समाज का उदाहरण प्रस्तुत किया। रामकृष्ण गोपाल भंडारकर ने रूढ़िवादियों के विरुद्ध के बावजूद अपनी विधवा बेटी को पुनः विवाह करवाया। इससे आगे समाज में सुधार हो ऐसा करके रामकृष्ण गोपाल भंडारी ने अपनी बेटी को पुनः विवाह करवाया ताकि बेटियाँ आगे जी सके। अब है सर सैयद अहमद खान ने भी मुस्लिम समाज के विकास के लिए अलीगढ़ आंदोलन चलाया। महाराष्ट्र में ज्योतिबा फुले और उनकी पत्नी सावित्रीबाई फुले द्वारा भी पुणे में बालिका स्कूल खोला गया। आंध्र प्रदेश में भी वीरेशलिंगम द्वारा विधवा पुनः विवाह का भी समर्थन किया। परिणाम स्वरूप सन अठारह सौ छप्पन में विधवा पुनः विवाह कानून लागू किया गया और इसे आगे बढ़ाया गया। बहराम जी मालाबारी ने भी विवाह के लिए लड़के लड़कियों का न्यूनतम आयु चौदह वर्ष से हटाकर आज़ादी के बाद लड़कियों के लिए अट्ठारह वर्ष और लड़कों के लिए इक्कीस वर्ष कर दिया गया। केशव चंद्र सेन, ईश्वर चंद्र विद्यासागर ने भी बाल विवाह प्रथा के बारे में लोगों को समझाया और ज्योतिबा फुले ने भी जाति के उद्धार के लिए अपना सारा जीवन लगा दिया। वह तेज़ी से लाने के लिए सन अट्ठारह सौ तिहत्तर में सत्यशोधक समाज की स्थापना की। कौन किया? ज्योतिबा फुले ने सत्यशोधक समाज की स्थापना की समाज में तेज़ी लाने के लिए, उद्धार आगे बढ़ने के लिए। इसके बाद रामकृष्ण मिशन जैसे कई संस्थाएँ ने जाति प्रथा की कड़ी चुनौती दी और आगे ये क्रम चलती रही। महादेव गोविंद रानाडे ने जातिवाद, भेदभाव और छुआछूत की ओर निंदा की। रमाबाई सरस्वती ने विधवा माली महिलाओं को शिक्षित करने के लिए शारदा सदन नामक आश्रम खोला, स्कूल खोला या ये संस्कृत की अच्छी ज्ञाता थी। कौन? रमाबाई सरस्वती। समाज सुधार छत्तीसगढ़ में कहाँ तक आगे बढ़ा, कैसे हुआ? जैसे कि गुरु घासीदास छत्तीसगढ़ के प्रसिद्ध समाज सुधारक थे, जो 18 दिसंबर सत्रह सौ छप्पन को रायपुर, वर्तमान बलौदा बाजार जिला के गिरौदपुर गांव में हुआ और सतनाम पंथ चलाया गया। वे सत्य को ही ईश्वर मानते थे। छत्तीसगढ़ में पंडित सुंदरलाल शर्मा ने निम्न जातियों के उद्धार के लिए महत्वपूर्ण प्रयास किया। सभी जातियों के लिए लोगों को जनेऊ धारण करवाया और राजिम के राजीव लोचन मंदिर का प्रवेश दिलवाया। कौन दिलवाया? पंडित सुंदरलाल शर्मा ने राजीव लोचन मंदिर का प्रवेश दिलाया। आगे बढ़ते हैं। इस प्रकार अनेक समाज के इस प्रकार अनेक समाज के सुधारकों के विभिन्न प्रयासों से समाज में व्याप्त कुप्रथाओं को, आडंबरों, छुआछूत, जाति प्रथा, अंधविश्वास को समाप्त करने के लिए आज भी समाज में पर्याप्त जन जागरण की ज़रूरत है और आज ये जन जागरण होती आ रही है और हमारा देश आगे बढ़ रहा है, वृद्धि हो रहा है। ओके बच्चों, ये आपका चैप्टर कंप्लीट होता है। आप वीडियो देखिए, समझिए और नोट्स बनाइए।